नमस्कार किसान साथियों, मई का महीना शुरू हो चुका है और ऐसे में जो किसान बंधु मचान विधि से लौकी की खेती करना चाहते हैं ना, उनको अब तैयारियां शुरू कर देनी चाहिए। तो मचान विधि से लौकी की खेती के लिए किसान बंधु क्या-क्या तैयारियां करेंगे? मचान की तैयारी करनी होती है, मिट्टी की तैयारी करनी होती है, साथ में नर्सरी प्रबंधन करना होता है। अभी जो किसान बंधु लौकी की खेती किए हुए हैं उन्होंने ज़मीन पे लौकी की खेती की हुई है। तो अभी गर्मी का महीना चल रहा है और ज़मीन पे जो किसान बंधु लौकी की खेती किए हुए हैं ये अभी फलन दे रहा है, लेकिन अभी जो मई के महीने में हम मचान विधि से लौकी की खेती करेंगे ना, तो इसका फलन होगा बरसात में, और बरसात में जब इसकी फलन होगी तो ये ऊपर फरेगा। इसके वजह से इसकी फल की क्वालिटी ज़्यादा अच्छी होगी और इसको मार्केट में ज़्यादा बढ़िया रेट भी मिलेगा। तो किसान बंधु कैसे मचान विधि से लौकी की खेती कर सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा इनकम जनरेट कर सकते हैं, उसके लिए उन्हें क्या-क्या तैयारियां करनी चाहिए, बात करेंगे सभी इस बारे में। वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। मैं हूं अनुज और आप देख रहे हैं youthagriculture. किसान साथी, सबसे पहले हमें दो चीज़ों पे के बारे में सोचना होता है मचान विधि से लौकी की खेती करने के लिए। एक मचान, दूसरी हमें मिट्टी की तैयारी। तो मिट्टी की तैयारी में हम सर्वप्रथम अपने खेत में ट्राइकोडर्मा पहली जुताई के वक्त ही ज़रूर दे देनी चाहिए हमें। ट्राइकोडर्मा नीम की खली में मिला करके चार दिन तक आप छोड़ दें और इसको अपने खेत में पहली जुताई के वक्त ही डाल दें। पहली जुताई के वक्त इसलिए इसको हमारे हम अपने खेतों में डालते हैं क्योंकि इसको डालने के पश्चात कम से कम 10 से 15 दिन तक इसमें रासायनिक खाद का प्रयोग हमें नहीं करना होता है। और अगर हम रासायनिक खाद का प्रयोग हम इसके साथ में कर देते हैं तो ये निष्प्रभावी हो जाता है, इसीलिए हमें पहली जुताई के वक्त ही ट्राइकोडर्मा का प्रयोग कर देना चाहिए। इसके बाद हम डाल सकते हैं इसमें 10 से 15 टन पर एकड़ के हिसाब से गोबर, सड़ी हुई गोबर का प्रयोग करेंगे। गोबर हमारे खेत की जो ऑर्गेनिक कार्बन है उसको बढ़ाती है और इसकी जो उर्वरा शक्ति है ना वो काफ़ी ज़्यादा दिनों तक टिकी रहती है। इसीलिए मिट्टी को मजबूत बनाने के लिए हमें अपने खेतों में हर साल कम से कम 10 से 15 टन गोबर का प्रयोग जरूर करना चाहिए पर एकड़ के हिसाब से। तो रासायनिक खाद में हम 25 से 30 केजी पर एकड़ के हिसाब से यूरिया का प्रयोग कर सकते हैं। बेसल डोजेज में हम यूरिया दे सकते हैं, लेकिन बाद में लौकी की फसल में यूरिया का प्रयोग आप बिल्कुल भी ना करें। डीएपी का प्रयोग भी हम 25 से 30 केजी पर एकड़ के हिसाब से दे दें। हो सके तो सिंगल सुपर फास्फेट एकड़ में एक बोरी या फिर दो बोरी आप दे सकते हैं। पोटेशियम हर हाल में हमें अपने खेतों में देना होता है। पोटेशियम का प्रयोग 40 से 45 केजी पर एकड़ के हिसाब से आप अपने खेतों में करें, क्योंकि इसका सीधा सा असर होता है पैदावार पे। इससे फल तैयार होने में काफ़ी मदद मिलती है और फल की साइज़, फल का गुणवत्ता, रंग रूप इस पर निर्भर करता है। इसलिए पोटेशियम एकड़ में 40 से 45 केजी ज़रूर दें। आप बोरन का प्रयोग अपने खेतों में कर सकते हैं। साढ़े दस परसेंट बोरन कम से कम 10 से 15 केजी पर एकड़ के हिसाब से आप अपने खेतों में डाल दें। इतनी चीज़ें बेसल डोजेज के लिए पर्याप्त हैं हमें अपने लौकी की फसल के लिए। उसके पश्चात बढ़िया से जुताई करवाएं और एक अच्छा सा पट्टा फेर दें। लास्ट जुताई आप रोटर के माध्यम से करवाएं। रोटर से मिट्टी हमारी भुरभुरी हो जाती है, काफ़ी नरम सॉफ्ट हो जाती है।
अब बात करेंगे मचान की प्रिपरेशन की। मचान हमें अपने खेतों में जब मिट्टी की तैयारी हो गई, हम अपने खेतों में प्लांट्स को लगा दिए, उसके पश्चात हमें मचान बनाने की ज़रूरत पड़ती है। तो मचान बनाने के लिए हमें कम से कम 10 फीट की बांस की आवश्यकता होती है खंभे के लिए। मचान बनाने से पहले ये ज़रूर सोच लें हमारी मचान मजबूत होनी चाहिए, क्योंकि आने वाले समय में हवा चलते हैं, बरसात का मौसम में बारिश होती है और बारिश जब होती है तो जो लताएँ होती हैं ना लौकी की, उसका वज़न बढ़ जाता है, जिससे मचान गिरने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। अगर मचान गिर गई तो हमारी सारी मेहनत पे पानी फिर जाता है। इसीलिए मचान हमें मजबूत बनाने काफ़ी ज़रूरी होते हैं। आठ आठ फीट पे हम एक खंभों को अगर लगाते हैं तो उसकी जो मजबूती है ना वो ज़्यादा बेटर होती है। आठ आठ फीट आप चारों तरफ अपने देख लें, आठ आठ फीट की दूरी पे आप एक एक खंभों को लगाएं और जब आप ऊपर बांस डालें ना तो उसकी भी मजबूती बढ़िया होनी चाहिए। उसको सही तरीके से लगा करके और उसकी बधाई काफ़ी अच्छी तरीके से करें, तार से उसकी बधाई करें। बीच के पार्ट में आप बांस दे सकते हैं या फिर उसमें तार भी लगा सकते हैं। इससे भी हमारी जो मचान है वो हल्की होती है और उसकी वैलिडिटी लंबी चलती है। इस तरीके से आप अपने आ, आ, मचान का प्रिपरेशन कर सकते हैं। बांस अगर आपके पास हो तो ठीक है, नहीं तो आपको बांस परचेज करनी पड़ती है। यही सबसे कॉस्टली होता है मचान विधि से लौकी की खेती करने में कि आपको बांस परचेज करनी पड़ती है। ये सारी जो खर्च है ना, मतलब जी हमारे बीज में खर्च है, जो जुताई, जो खाद में खर्च है, इससे ज़्यादा खर्च हमें मचान में लग जाता है। लेकिन आप एक बार बांस खरीदेंगे तो वो दो या तीन वर्ष आसानी से चल सकते हैं। वैरायटी में हम अब लट्टू नंबर वन की जो गोल वाली वैरायटी है ना उसको ले सकते हैं, या फिर वी एन आर की गोल वाली वैरायटी ले सकते हैं। आप हाइब्रिड कोई भी कलश की एफ वन लगा सकते हैं, या फिर ईस्ट एंड वेस्ट की जो वैरायटी है वो भी काफ़ी अच्छी वैरायटी आती है। इसके अलावा इंडो अमेरिकन की वैरायटी है, आप उसको भी अपने खेत में उपयोग ला सकते हैं। जो भी आपके एरिया में एरिया वाइज एक शोर होता है कि हमारे एरिया में इस वैरायटी को लोग ज़्यादा पसंद करते हैं, हमारी मार्केट में उसकी डिमांड जैसे अच्छी होती है। जैसे कहीं कहीं वी एन आर की मिर्च की डिमांड काफ़ी बढ़िया होती है। तो वैसे आप एरिया में देख लें, जो आपके एरिया में अच्छी वैरायटी चल रही हो आप उसका चुनाव करके और उसकी ही खेती करें, ये बेटर होता है। और फिर आपको जो है ना इस तरीके से अगर आप खेती करेंगे तो इसकी फलन जो होगी वो अक्टूबर नवंबर तक शानदार चलती है। इससे किसान काफ़ी बढ़िया मुनाफा कमा लेते हैं। ये रही लौकी संबंधित कुछ जानकारियाँ। आपको मैं मचान विधि से लौकी की खेती के बारे में एक और वीडियो दिखाऊंगा। मचान का प्रिपरेशन कैसे करते हैं उसको लाइव दिखाऊंगा। वीडियो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कर लेंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।